उमरिया पुलिस ने डीजल चोरी सहित लूट की अन्य वारदातों में शामिल गिरोह के तीन सदस्यों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। दरअसल पाँच आरोपियों ने 14 मार्च को जिले के मानपुर थाना अंतर्गत ग्राम ताला में एक ट्रक से चालक के ऊपर हथियार अड़ाकर तकरीबन 100 लीटर डीजल निकाल लिया और फरार हो गए।
ट्रक चालक रमेश पटेल ने घटना की शिकायत जिले के मानपुर थाना में दर्ज कराई, जिसके बाद पुलिस हरकत में आई और फरियादी के बताए हुलिये सीसीटीवी फुटेज के आधार पर पुलिस ने चार आरोपियों रवि रजक, सुरेंद्र यासी, शैलेंद्र कुमार कचेर एवं प्रकाश चंद्र सोनी को गिरफ्तार कर आज न्यायालय के पेश किया, जहां से उन्हें जेल भेज दिया गया। पुलिस अधीक्षक प्रमोद कुमार सिन्हा ने बताया कि पकड़े गए आरोपियों में से तीन आरोपी वारदात को अंजाम देने वाले एवं एक आरोपी चोरी डकैती का माल खरीदने वाला है। घटना के दो आरोपी अभी फरार हैं। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि सभी आरोपियों के द्वारा पूर्व में भी इस तरह की वारदात को अंजाम दिया गया, जिसकी जांच की जा रही है।
थाना मानपुर जिला उमरिया के अंतर्गत चौकी ताला क्षेत्र में वाहन चालक जब अपनी गाड़ी लेकर कहीं खड़ा हुआ था, उस समय एक बोलेरो से पाँच आरोपी आए, उसको तलवार की नोक पर धमकाकर और उसके गाड़ी से डीजल निकाल लिया था और इस तरह से फिर उसके गाड़ी का डीजल खाली कर लिया था। इस सूचना पर पुलिस ने तत्काल इसमें प्रकरण पंजीबद्ध किया है और चूँकि इसमें पाँच आरोपी थे और सशस्त्र थे तो इन पे डकैती की धारा लगाई गई है। तो पुलिस ने डकैती के इस प्रकरण में तत्काल विवेचना प्रारंभ करते हुए विभिन्न सोर्सेज से जानकारी एकत्रित किया है और इसमें कुछ हमने सीसीटीवी फुटेज भी खंगाले हैं, कुछ जो नाके पड़ते हैं उस पर हमने चेक किया। उसके बाद हमने अभी पाँच आरोपियों में से तीन आरोपी गिरफ्तार कर लिया है। दो आरोपी इसमें शेष हैं जिनको हम शीघ्र ही गिरफ्तार कर लेंगे और इनसे पूछताछ उपरांत हमने यह भी पता किया है कि ये जो पूर्व से इस तरह की वारदात करते आ रहे हैं तो उस वो माल किसको बेचते थे, तो उसमें भी जो एक आरोपी की जानकारी हमको लगी जिसको ये ले जाकर माल बेचते थे, तो अभी हमने उसको भी गिरफ्तार कर लिया है। अब हमारी विवेचना इस दिशा में चल रही।
खबरों में बने रहने के लिए ग्रामीण भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।